हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे तीन दिन की खट्टी दही से एकदम फ्रेश दही। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, क्योंकि youtube ने ये सब फ्री कर रखा है, इसमें आपके कोई पैसे नहीं कटेंगे। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। चलो तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। देखिए, ये मेरी तीन दिन की दही है, जो मतलब फ्रिज, वैसे तो फ्रिज में ही रखी हुई है, बाहर नहीं रखी थी, लेकिन फ्रिज में भी खट्टी हो जाती है दही। ये सभी के साथ होता होगा, सभी की दही, क्योंकि होममेड दही जो होती है वो जल्दी खट्टी होती है। तो ये देखिए, मेरी तीन दिन की दही है। अब हम इस दही को किस तरीके से फ्रेश करेंगे, तो फ्रेंड्स उसके लिए हमें चाहिए, ये देखिए, वैसे बता दूं पहले कि क्या पहचान होती है खट्टी दही की, वो पानी बहुत छोड़ देती है। तो देखिए मेरी दही ने किस तरीके से पानी छोड़ रखा है, आप भी देख सकते हैं इस तरीके से। जब खट्टी की यही पहचान होती है कि खट्टी दही ऐसे हो जाती है कि वो पानी अलग हो जाती है उसकी। तो उसके लिए हमें चाहिए इतना बड़ा बर्तन ले लो जिसमें आसानी से कोई छन्नी है ना उसके ऊपर रखी जाए। तो मेरे पास तो ऐसा है, आपके पास जिस तरह का अवेलेबल हो आप कोई भी बड़ा बर्तन ले सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स हमें ज़रूरत पड़ेगी एक छन्नी की, जैसी भी एक तो मेरे पास नहीं है उस तरीके की छन्नी होती है ना, चाय छानने वाली बड़ी सी छन्नी आती है, वो मेरे पास नहीं है, तो क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती तो मैंने आटा छानने वाली छन्नी ली है। तो मजबूरी में आप भी ले सकते हो, ये नहीं है ज़रूरी कि मार्केट से नई <laughs> छन्नी लेकर आओ। तो इस तरीके से आटा छानने वाली छन्नी में भी हम कर सकते हैं। तो उस छन्नी को हम भगोने के ऊपर रखेंगे और उसके ऊपर ये दही डाल देंगे। जो इसका जो खट्टा पानी है ना फ्रेंड्स, वो निकल जाएगा। दही वैसे खट्टी नहीं होती, उसका जो पानी होता है ना वो खट्टा हो जाता है। तो उसी खट्टे पानी को हम बाहर निकालेंगे। तो मैंने छलनी में वो सारी दही डाल दी है और जो उसका पानी है वो धीरे धीरे निकलने लगा है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने इसके ऊपर पानी भी डाला है। तो आप उसे पानी से धो दें, ज़्यादा ना चलाएं ताकि सारी दही जो होती है वो नीचे निकल जाएगी। छलनी में को चलाना नहीं है, बस इस इतना धीरे धीरे चलाएं कि जो उसका पानी हमने डाला है वो एक दही ना एक तरीके से धुल जाए। उस दही को हम धुल देंगे, जैसे पनीर को धोते हैं ना उस तरीके से हम पानी पनीर बनाते हैं तो उसके ऊपर पानी डालते हैं, उसी तरीके से थोड़ा उस उसमें दही में भी पानी डाल देंगे। जिस तरीके से मैंने धुली है, एक डेढ़ गिलास पानी से आप उसको धुल देंगे, क्योंकि उसका जो खट्टापन है ना फ्रेंड्स वो सारा ही बाहर निकल जाएगा। पानी ही खट्टा होता है, दही कभी खट्टी नहीं होती। तो ये देखिए हमारा जो खट्टा पानी था वो बाहर निकल चुका है और बस क्या बची अब हमारे पास दही बची है। अब इस दही को हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम ना इसका मट्ठा बनाएंगे। इसका मट्ठा बनाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि थोड़े खट्टापन होता है ना तो दही तो थोड़ी थोड़ी खट्टी लगेगी, लेकिन जो मट्ठा बनेगा वो एकदम फ्रेश बनेगा। आप समझ भी नहीं सकते कि ये फ्रेश दही का मट्ठा है या फिर खट्टी दही का मट्ठा है।
तो अगर आपके पास भी दही बचे तो ऐसा ही करना। तो अब उसके लिए मैंने ग्राइंडर से उसे उसका मट्ठा बना लिया है। तो फ्रेंड्स, आप अब इस मट्ठे को या तो आप जीरा फ्राई वाला बना सकते हो या फिर इसकी कढ़ी बना सकते हो। आप किसी तरीके से भी इसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अब ये हमारा बिल्कुल भी खट्टा नहीं रहा है ना। तो अब सब आप समझ सकते हो ना, वो खट्टी दही का तो यूज़ कुछ भी नहीं कर सकते, ना ही उसे खा सकते थे, ना ही उसकी कढ़ी बना सकते थे, क्योंकि खट-, ज़्यादा खट्टी दही की कढ़ी बनाते हैं ना तो वो भी अच्छी नहीं लगती, दही कढ़ी भी खट्टी हो जाती है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमने बनाया है खट्टी दही को फ्रेश। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि मेरी वीडियो कैसी लगी है। Thank you friends.